प्रधान मंत्री आवास योजना एक हाउसिंग स्कीम है इंडियन गवन्मेंट की जिसका लक्षे है सभी इलिजबल नागरिकों को किफायती घर देना ये स्कीम 2015 में सभी को घर देने के अबजेक्टिव से शुरू की गई थी और इसे देश के अरबन और रूरल दोनों एरिय में लागू किया गया है प्रधान मंत्री आवास योजना स्कीम की दो कॉम्पोनेंट्स है PMAYU Urban Areas के लिए और PMAYG Rural Areas के लिए PMAYU स्कीम के तहत सरकार एलिजबल नागरिकों को घर के कंस्ट्रक्शन या पर्चस करने के लिए Financial Assistance देती है ये स्कीम घरों की दो काटेगरीज ओफर करती है एकनोमिकली वीकर सेक्शन और लो इंकम ग्रूप EWS घर के लिए मैक्सिमम कापट एरिया 30 स्कूर मीटर है और लिग घर के लिए 60 स्कूर मीटर है EWS नागरिकों के लिए सरकार होम लोन के इंटरस्ट रेट पर 6.2% तक की सबसिडी प्रोवाइड करती है मैक्सिमम 6 लाग के लिए और लिग नागरिकों के लिए 9 लाग तक के लोन अमाउंट पर सबसिडी प्रोवाइड करती है इसके अलावा ये स्कीम मिदल इंकम ग्रू के लिए credit linked subsidy offer करती है PMAYG scheme के तहट सरकार eligible नागरिकों को घर के construction या renovation करने के लिए financial assistance देती है इस scheme का लक्ष रूरल एरियास में रहने वाले लोगों की living conditions का सुधार करना है और 1.2 लाग रुपे तक financial assistance offer करती है नए घर का construction करने के लिए और existing घर के renovation के लिए 30,000 रुपे तक करती है PMAY scheme में eligible नागरिकों के लिए कई benefits शामिल है जैसे की किफायती घर का provision, water और sanitation जैसे basic communities और एक बहतर living condition ये scheme construction sector में employment opportunities create करके देश के overall economic development में भी योगदान देती है PMAY scheme सभी eligible नागरिकों को किफायती घर देकर अपने objective को achieve करने में सफल रही है और इससे देश के लाखों लोगों को अपना घर बनाने का सपना साकार करने में मदद मिली है PMAY का eligibility criteria क्या है? प्रधान मंत्री आवास योजना ये scheme 18,000 रुपे तक के annual income families के लिए available है इस scheme में eligible होनी के लिए individuals के पास इंडिया के किसी भी हिस्से में कोई permanent घर नहीं होना चाहिए PMAY scheme को monitored और evaluated Ministry of Housing और Urban Affairs मोहां आवास soft नामक web-based monitoring system के थ्रू करते है यह monitoring system national, state और district level पर scheme के progress पर data capture काटी है ऐसे ही informative content के लिए housed इंडिया को follow करें झाल